क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे छोटा बंदर कितना छोटा होता है? नहीं ना? तो मैं आपको बताता हूँ। दुनिया का सबसे छोटा बंदर, जिसका नाम Pygmy marmoset है, ये दक्षिण अमेरिका के पश्चिम अमेजन घाटी में पाया जाता है, जिसका वज़न लगभग साढ़े तीन से पाँच औंस यानी कि 100 से 140 ग्राम के आसपास होता है और जिसकी लंबाई यानी कि कद साढ़े चार से छः इंच यानी कि 117 से एक सौ उनसठ one one seven to one five nine millimetre होती है। इसकी पूंछ के साथ इसकी लंबाई 6.8 इंच यानी कि 172 मिलीमीटर होती है। ये बंदर पेरू, ब्राज़ील और इक्वाडोर के जंगलों में भी पाया जाता है। ये इतना छोटा होता है कि आपके उंगली में बैठ जाए। जी हाँ, ये उंगली के बराबर होता है। बहुत छोटा होता है, बहुत क्यूट सा, बहुत प्यारा होता है। जितना क्यूट ये होता है उतना ही इसका स्वभाव गुस्सैल होता है। तो ये है हमारा Pygmy marmoset, सबसे छोटा बंदर।